सनी देओल ने बता दिया कि box office पर चाहे कितनी ही कुछ बात क्यों ना कर लो, लेकिन असली सुपरस्टार तो वही है। सनी देओल की film ने रिलीज से पहले ही आंकड़े तोड़ दिए हैं कमाई के और इस film ने ऑलरेडी गंगूबाई काठियावाड़ी, शमशेरा और जुग जुग जियो फिल्मों को पीछे कर दिया है। इस film की एडवांस बुकिंग ने ही ये रिकॉर्ड बना दिए हैं। सनी देओल की film आ रही है chup. इस film में सनी देओल के अलावा दुलकर सलमान, श्रेया धनवंतरी और पूजा भट्ट भी शामिल है। आर बाल्की की ये film है जो कि एक साइको थ्रिलर है। इस film को रिलीज किया जा रहा है नेशनल सिनेमा day के मौके पर। यह ऐसा मौका है जब हर एक थिएटर में फिल्में पचहत्तर रुपए में दिखाई जाएगी। तो सनी देओल का क्रेज और नेशनल सिनेमा day का डिस्काउंट, लोग इस film पर टूट पड़े हैं और रिलीज से पहले ही इस film के एक लाख पच्चीस हजार टिकट्स बिक चुके हैं। यानी कि कह सकते हैं कि रिलीज से पहले ही इस film ने ऑलरेडी करोड़ों की कमाई कर ली है। ट्रेड एक्सपर्ट्स मान रहे हैं कि इस film की पहले दिन की कमाई तीन करोड़ से ऊपर होगी। ट्रेड एक्सपर्ट्स का कहना है कि जब film ने रिलीज से पहले ही ढाई से तीन करोड़ की कमाई कर ली है तो रिलीज वाले दिन ये film अच्छा खासा बिजनेस करेगी और वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी से भी इस film के अच्छा परफॉर्म करने के चांसेस बने हुए हैं। और तो और सनी देओल की इस film को रिलीज से पहले ही ऑडियंस को फ्री में भी दिखाया था एक दिन के लिए। बावजूद उसके पहले ही दिन इस तरह का क्रेज जो इस film को देखने के लिए मिल रहा है वो क्रेज अच्छा है। इससे पहले film जुग जुग जियो के 57,000 टिकट्स की एडवांस बुकिंग के रूप में सेल हुई थी। गंगूबाई काठियावाड़ी की 56,000 टिकट्स बिक चुकी थी रिलीज से पहले। वहीं बात करें शमशेरा की तो 46,000 टिकट्स इस film की रिलीज से पहले बिक चुकी थी, लेकिन अब chup की अगर बात करें तो एक लाख पच्चीस हजार टिकट्स ऑलरेडी बिक चुकी है। पहले ऑल ओवर इंडिया इस film को 800 स्क्रीन्स पर रिलीज किया जा रहा था, लेकिन ऑडियंस के बीच इस film का क्रेज देखने के बाद अकेले नॉर्थ इंडिया रीजन में इस film को 800 स्क्रीन्स पर रिलीज किया जा रहा है, यानी कि स्क्रीन काउंट बढ़ चुका है। वेल we hope कि सनी देओल की ये film box office पर सक्सेसफुल हो और ये film सनी देओल का शानदार कमबैक साबित हो बॉलीवुड में।